नमस्कार एमपी न्यूज कास्ट में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ दीप्ति भटनागर। आइए शुरुआत करते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों के साथ।
दद्दा धाम कॉलोनी कटनी में प्रशासन से अनुमति मिलने के बाद भी बोरिंग मशीन उठा ले गए कर्मचारी। शिकायतकर्ता ने लगाए अभद्रता के आरोप। दादा धाम कॉलोनी में राजस्व कर्मचारियों का एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। यहाँ रहने वाले एसपी हल्दकार ने अपनी शिकायत में बताया कि वह कॉलोनी में मकान बनाने के लिए बोरिंग करा रहे हैं। अपर कलेक्टर के कार्यालय से 24 मई को नलकूप खनन करने अनुमति पत्र मिला। शाम लगभग छह बजे बजे कॉलोनी में बोरिंग का काम शुरू किया था। एसपी हल्दकर का कहना है कि जैसे ही ठेकेदार ने बोरिंग का कार्य शुरू किया, उसके कुछ ही देर बाद राजस्व कर्मचारी मौके पर पहुँच गए। श्री हल्दकर ने बताया कि कर्मचारी नशे में थे और उनके साथ अभद्रता की गई। शिकायतकर्ता ने जब कहा कि अनुमति पत्र में लेकर आता हूँ, थोड़ा समय दीजिए, तो भी कर्मचारियों ने उनकी एक भी बात नहीं सुनी। उन्होंने आगे बताया कि मुझ सेवानिवृत्त शासकीय कर्मचारी के साथ अपमानजनक तरीके से बात करते हुए ट्रैक्टर को जिजरी पुलिस चौकी में ले जाकर खड़ा कर दिया गया।
वो <clears throat> क्या हुआ कि पटवारी जी आए और तहसीलदार महोदय और एक कोई और था उनके साथ में, पता नहीं कौन था। तो वो लोग बोले कि ये बोर कैसे करा रहे हैं? मैं कहा परमिशन हो गई इसलिए करा रहा हूँ। बोले परमिशन दिखाओ। मैं कहा दिखा दूँगा भाई, थोड़ा मेरे को मौका दीजिए। लेकिन वो बिल्कुल नहीं माने, बोले नहीं अब भी दिखाओ, नहीं तो हम ट्रैक्टर ले जाएँ, ये करेंगे। अब बिल्कुल नहीं माने और मेरे को मतलब बात मतलब एकदम खड़ी भाषा में बोल रहे थे, डाला हो ऐसा कर वैसा कर, आ, मैं नहीं जानता हूँ, मेरे को परमिशन तत्काल दिखाइए, नहीं तो मेरे को मौका ही नहीं दिया गया। और वो मैं टाली वगैरह वो ट्रैक्टर ले गए। ले जाने के बाद में मेरे से बड़ी अभद्र प्रकार से बात कर रहे थे।
परमिशन थी आपके पास?
हाँ, परमिशन थी ना। मैं रिक्वेस्ट भी किया, सर जी मैं विकलांग कर्मचारी हूँ सर। मेरे को बोले कैसे भंजता है तो मेरे पास क्यों आता है? मैं कहा सर ऑपरेशन हुआ, मैं खड़ा नहीं हो सकता है, हैं? तो बोले नहीं नहीं हम कुछ नहीं जानते, चल तू।
क्या नाम है आपका?
खड़ी भाषा। मेरा एच पी हल्दकार हूँ जी।
ठीक। जब इनके पास परमिशन थी।
जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा, परमिशन होने के बावजूद, परमिशन का कंफर्मेशन आने के बाद जिस तरीके से बाबी चक्रवर्ती जी की मशीन यहाँ पे लगी और बोर कर रही थी, उसके बावजूद रात में, आधी रात में तहसीलदार महोदय आते हैं और ये जो पार्टी है इनके द्वारा जब परमिशन की चर्चा की जा रही है कि परमिशन हो चुकी है, उसके बाद मतलब जो है मशीन को जब्ती की जाती है। इतना मौका भी नहीं दिया जाता है कि कोई अपनी परमिशन दिखा पाए, तत्काल गाड़ी को ले जाके थाने में खड़ा कर दिया जाता है। और वर्तमान में अभी जिस तरीके से देखा गया है कि ज़िले में हम लोगों के द्वारा और किसानों के द्वारा लगभग लगभग 300 से 400 परमिशन के लिए आवेदन प्रस्तुत किए गए थे और 48 घंटे का दिशा निर्देश माननीय कलेक्टर महोदय के द्वारा जारी किया गया था। बावजूद उसकी एफआईआर लगातार हो रही है, मशीनों को परेशान किया जा रहा है।
और लगभग नब्बे परसेंट लोगों ने बोरवेल्स का काम बंद कर दिया है।
ये परमिशन किनसे मिलती है?
जिला कलेक्टर माननीय जिला कलेक्टर महोदय के एक आदेश के द्वारा ये परमिशन का मतलब जो है वो एकल विंडो सिस्टम चालू किया गया है और आवेदन के उपरांत 48 घंटे के अंदर परमिशन जारी कर दी जाएगी।
तो जैसे इनके
लेकिन पिछले 15-20 दिनों से 300 आवेदन लगे हुए उनकी परमिशन शायद मुझे लगता है ऐसा 9-10 परमिशनें अभी जो वर्तमान में जारी हुई हैं। और इस विषय में हम लोग लगातार माननीय कलेक्टर महोदय से निवेदन कर रहे हैं, चूँकि नीचे का स्टाफ जो है पूरी तरीके से कॉपरेट पी भी उसमें अंतर्गत प्रतिवेदन लगना है, तो वो सारी चीज़ें एक कोऑर्डिनेशन नहीं बन पा रहा है, जिसके चलते
जिस प्रकार से इनने परमिशन लिया उसके बाद भी मशीन उठा ले गए।
ये कार्रवाई हुई। अब आप लोगों के सामने है, देखिए परमिशन होने के बाद अगर इस तरीके से कार्रवाई होगी तो जो दो चार पाँच मशीन मोटर मालिक जो गाड़ी चला रहे हैं तो वो भी बंद हो जाएगा। हम लोगों ने तो कार बंद कर दिया, निश्चित बंद कर दिया, क्योंकि इतनी एफ I R हो चुकी है कि अब तो पार्टी भी बोर नहीं कराना चाहती है। पार्टी स्वयं कहती है कि अब हम बोर नहीं कराएंगे।
इससे आपके क्या फ़र्क पड़ेगा?
व्यापार तो ख़त्म हो ही गया हमारा, लेकिन ये ज़िले के अंदर जो पेयजल की समस्या है, इसकी गंभीर से गंभीर परिणाम बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेंगे। किसान अन्नदाता जो है, जिसको भारतीय जनता पार्टी अन्नदाता जिनके संरक्षक बने हुए हैं, उनके साथ साथ उनको तो बोर उनके घर नहीं हो पाया, वो किस खेती किसानी उनकी नहीं हो पाएगी। जिस तरीके से भवन निर्माण होता है आप देख रहे हैं, ये एक बोर होने के बाद होता है, पचास लाख का भवन निर्माण जो होता है, इसमें कई लोगों को मजदूरी मिलती है और पचासों लाख का मतलब सामान जब उठता है तो उसमें जीएसटी और रेवेन्यू जनरेट होता है, रेता गिट्टी मिट्टी और पचासों मजदूर काम करते हैं, सारे के सारे कार्य रुक चुके हैं। इस विषय में जिला प्रशासन ध्यान दे, हम तो नहीं कर पाएंगे इस काम को अब, क्योंकि पंद्रह दिन शेष बचा बारिश आने के लिए, ये प्रगति तो नहीं हो पाएगी, इसको पूर्ण नहीं किया जा सकता। ये ये क्षति, मैं सुरेंद्र जायसवाल हूँ, अध्यक्ष हूँ मैं, ये क्षति पूर्ण नहीं हो सकेगी।
क्या नाम है आपका?